हेलो गुड इवनिंग स्टुडेंट्स ओप ओल और फाइन और इंजॉइंग गुड हेल्थ स्टार्ट करते यांची अपना मडीवल हिस्ट्री दा लेक्चर टू मडीवल हिस्ट्री मद कालीन पारत दे बारे जो असी स्टार्ट किता सी कि मुस्लिम इवेजन जदू होया पा आई उन्दे बारे आपा डिसकस कर रहे सी तब मैंनों पहले कुछ कोशन्स दे आंसर देया जो सारनाल पहला शाशक मुस्लिम शाशक जिसने पारते हमला करके जित प्रापत किती ओके राशाशक है और उनने केरी थानु जित्या सी और केरे राजे नुहराया सी यह भी दस् अल बरुनी दी बुक दा नाम दस्यों जी अल बरुनी दी जेरी रचना है और केरी यह अल बरुनी और अल बरुनी केरी सेंचरी दे वेचे पारताया ओ दस्या जो अल बरुनी केरी सेंचरी जे पारताया ओ दस्या जो अल बरुनी दी जेरी एक बुक है उननु इंग्लीशे जे ट्रांसलेट किनने किता है ते उसनु हिंदी दे वेचे ट्रांसलेट किनने किता है ओ भी दस्या जो मेहमूद गजनवी ने पारत ते किनने हमले कित थे जी और जेरा सोमनात मंदर ते हमला है ओ केरे साल होया सोमनात मंदर ते हमला होया ओदू शाशक कौन सी ओदू शाशक कौन सी ठीक है एक एवी दस्या जो महमूद गजनवी नू केरे शाशक ने हराया तो चलो जी स्टार्ट कर दें आपड़ का आपा it टामडीवल ही सच्ति दा जिर्ख स्टार्ट कर eatingि जलदी नाल oल एशनू लाइख शेयर टे सब्सक्राइब करो फिर अपा स्टार्ट करई जी नुट जल्दीना लैसनू लाइक शेयर ते सब्सक्राइब करो फिर लैसनू स्टार्ट करिये जी हाँ जी चलो जी यह ऐसी डिसकस का चुके सी जी ता चलो जल्दीना एपार्ट आसी डिसकस का चुके हैं जी हाँ एनना कोशन्स दे आंसर देो जी जल्दीना जेरे कोशन्स शान आमा किस्ती रचने एवी दस्या जी शान आमा किस्ती रचने शान आमा किस्ती रचने कहां जी जी ऐगर आपton पता सेकिंद लेक्चर स्टार्ट करने जी मडीवल हिस्टे लेक्षर लो जी ता सैकिंड लेक्चर देवेच डिसकस करन जा रहें हैं कि जी ताइमिंग सवाग छे बचे तू है सवागे तू सता प्यार्ग अब्रेक कै और ढई सवा 17 अज़ह पार डिसकस करना है मुहम्मम्मद गोरी मुहम्ममद गोरी ने पारत जिरा हमला कितार तो हम्ममद गोरी जिरा सी ओ आपूते प्रादी मदद का रहा सी उस्यों सामराज नो फलानदे लेısı उसना जिरा समराज वेस्टरन फ्रंटियर्ज देविच तक फैल चुक्या सी, ही बिगेन टू फोकस ओन इंडिया, ता मुहम्मद गोरी पारत दे उपर फोकस करना चाहन दा सी, मुज उन बोल्या जान दे मुहम्मद गोरी नू, कंपेन अगेंस दा करमातियंस, रूलर ओ मुल्तान इन ग्यारा सो पचत्तर, हैड एंडिड इन विक्ट्री, जेरी उन दी आ हमला सी करमातियंस दे उपर, ए जित्या उनने ग्यारा सो पचत्तर इच, फेरो दखन वल्ले हो गया, फेरो साउथ वल्ले हो गया, और चलुक्या दी जेरी कैपिटल है, अनिहलवारा, ओ जित्तन दी कोशिश किती, मोडरन दे पटन क्या जन्दा जिसनू, ग्यारा सो थात्तर दे विच, उन्दा वे मोज़ सफ़डे डफीट, रस्ते च, मोज़नू, या मुहम्मद गोरीनू, हार्दा सामना करना प्या, बैटल ओफ क्या दारा, अपा डिसकस करांगे ऐसने बारे, बैटल ओफ क्या दारा, डूरिंग इज फस्ट कंपेइन अगेंस्ट इंडियन रूलर, ता इंडियन रूलर दे खलाफ जे दी पहली कंपेइन सी, ठीक है, ओस दे बारे, ता लो जी, डिसकस कर देया, एक इंट्रोड़क्शन सी मुहम्मद गोरी दी, ता मुहम्मद गोरी, डैज परसन मुहम्मद ता मुहम्मद गोरी दे बारे, माद देशिया दे शाशक श्याबूदीन है, मुहम्मद ने 1192 इसवी वेच उत्री पार्तनू जेतलया सी, गोरी ने पहली बार 1175 इसवी वेच पार्तूते हमला किता, 1178 वेच मुहम्मद गोरी ने गुजराते हमला किता, पर मूल राजा दो जा पीमा दो अलग लग परसने दो पराने मूराजा टू और भीमा टू ने अपनी योग अगवाईयते दलेर विद्वा माता नाइका देवी ता ए समझे जो माता नाइका देवी माता नाइका देवी बैटल ओफ क्यादारा क्यादारा क्या जानदा है सनो बैटल ओफ क्यादारा या बैटल ओफ क्यादारा कह देने है या बैटल ओफ कश्रारा कह देने बैटल ओफ कश्रारा ठीक है एंदे बेच नाइका देवी मदर जे रिया नाइका देवी ता ओ आप दे बेटी बेटी है उसनी कौन कुर्मा देवी बेटी है उसनी कुर्मा देवी और दो बेटे है केरे केरे मूल राजा टू और भीमा टू ठीक है ता अगवाई कर दी है कौन माता नाइका देवी और हरांदे ने मुहम्मद गोरी नू माउं टाबू दे नेड़े लड़या अते हराया ता मुहम्मद गोरी नू जे दा हराया है जादा तर किताब भाँ भीमा टू लिख दी है भीमा टू ता बेटा है थे त्यान देना है भीमा टू भी हो सकता है मूल राजा टू भी हो सकते है नाइका देवी भी हो सकते है और कर्मा देवी भी हो सकते है ए माता ते बेटी नाइका देवी ते कर्मा देवी बड़ी बहादरीना लड़े सी आ रहे जी नाइका देवी जेरी मदर है नाइका देवी ठीक है एन ने मुहम्मद गोरी नो राया तब पर पीट कर लाने जी जो ऐस लाइट ते पड़या रूलर ओव सेंटरल एशिया श्याबुदिन मुहम्मद कंकर्ड नोर्थ इंडिया इन ग्यारा सो बानमे ग्यारा सो बानमे वेचे तराइन दी दुजी लड़ाई चे जित्तेगा आपा पर एश तू पहले इनु कुछ हारा दा सामना करना पर आओ अज़ि डिस्कस का दे गोरी फर्स्ट इंवेडिड इंडिया इन ग्यारा सो बचत्तर पहली बारी पारते जे रा अंड़ा टा लीडरशिप ओभी हैंड कार्जीएस कार्जीएस वीडो मदर जिरी उन्हा दी माता है उस दी अगवाई माता दा नाम की है नाइका देवी फोर्ट एंड डवीटिड गोरी ऐन्हा ने गोरी नु अराया माउंट अबूदे नेड़े इट वाज़ दा फिर्स्ट डिवीट ओफ गोरी, ती पहली हार्सी हार्सी आपध्वारा पब लेनया 1155 गोडीने मुल्तान ते सिंध जितन तुबार्थ उन्हें सोचया उनु दख्चनवालवदिय अनिहिलवारा दखनवाल वदिये अनहिलवारा चलुक्या सुलंकी किंगडम है गा सी चलुक्या सुलंकी किंगडम कौन देख दी सी कुईन नाइका देवी कुईन नाइका देवी राजापा में भीमा टूनू बनाया आया सी पर उन्दी जेरी स्रक्षक सी ओ कौन सी क्वीन नाइका देवी उन्ने हराया मुहम्मद गोरी नू क्यादरा दी लडाई दे विच और जेरा नाइका देवी दा तेरा साल दा बच्चा सी मूलर राजा टू और भीमा टू उसना परा उन्ना ने वी ऐस लडाई दे विच पाग लिया मैंनों दस्या जो कि ये सारी इंफोर्मेशन क्लियर होगी कि ये सारी इंफोर्मेशन क्लियर होगी जी दस्यो जो ऐस पेज ते ऐस लाइड ते है कि ये इंफोर्मेशन क्लियर होगी मुहम्मद गोरी आवदे प्रादी मदद कर रहा सी शाशन नू फलान दे विच वेस्ट वले वद रहे सी पच्छम वल वद रहे सी तक गोरी ने इंडिया नू जितन दा प्लान बनाया पहले मुल्तान जित्ते आ मुल्तान ते सिंध फिर उनने सोचिया में दखनवल वद्धा अंहिलवारा पे उते हमला किता पर अंहिलवारा ती जेरी रानी सी उत्ते दी नाइका देवी जेरी मदर सी विड़्ो मदर फिकें गद्धी ते जुरूर भीमा तू Egyptian मूराजा तू सी पर जरी शरक्षर सी और नाइका देवी सी और बड़ी बहादरीना अगवाई कित्तियों ने लड़ी फिक है उन्दी बेटी भी लड़ी कुर्मा देवी और दो में बच्चे भी लड़े कौन-कौन मूल राजा टू और भूम भीमा टू और एना ने मिलके हडाया मुहम्मद गोरीनू मैंनू दस्या जो किये इंफोर्मेशन समय लागी सारी हाज होन जेरिया इते आस्थे वेच्च कुछ लड़ाईयां गिया इंपोर्टेंट एनना नू अप्पा करने इते आस्थे वेच्च लड़ाईयां तद तराइन दी पहली लड़ाई लो जी तराइन दी पह प्रित्वी राचोहां ते गोरी दे वेच्च तराइन दी पहली लड़ाई हुई यानि उन्नो वापस ऐस पासे आगया नोर्थ वाले पासे और ग्यारा सो एकानवे वेच्च प्रित्वी राचोहां ने मुहम्मद गोरी नू अराया है और तुसी मूवीज वगदा चे शे की कार सकत है उनने द्वारा आप दी पोलसी बनाई मुहम्मद गोरी ने और ग्यारा सो बानवे दे वेच्च एक साल पुरी त्यारी किती ग्यारा सो बानवे दे वेच्च प्रित्वी राचोहां नू हराया और ए पूरे इंडिया दी इस्ट्री वेच्च एक बड़ा टराई drag yoyo डे दूजी लड़ाई जिंदैं वेच्च मुहम्मध गोरी ने प्रित्वी रा चवान नू हराया पहली पूर और गॉर्लें लड़ाई कौन जित्त्या ग्यारा सो इकानवे दे दि धस जो और ओ दूजी लड़ाई को ए दुझिया मुहम्मध गोरी गोरी अलर्टनेस एंड स्किल्ड बैटल टेकनीक वर दा मेन फैक्टर फार दा विक्टरी कदे भी ए पुछया जावे भी एक जेत दा कारण की सी ता जेरी गोरी ने स्किल दिखाई अपनी योगता दिखाई बैटल टेकनीक्स योदनों के में लड़ेया जनता है ओ मेन फैक्टर फृत्वि राचण ठीक है मोदरन सिर्शा दा पुराना नाम है जी सूरसाथी जिरा सूर सती बोल देंदे या सूरा सती बोल देंदे या सूर सती जिरा है वो सरसा है सरसे दे नेड़े उनू पकर लेा सी प्रित्वीरा चोहान नू किते पकर लेा सी सरसे दे नेड़े ताक ग्यारा सो इकानमे ते बानमे दिया दो मशूर लड़ाईया किंदिया किंदिया प्रित्वीरा चोहान ते मुहम्मद गोरी पहली लड़ाई कौन जित्या पहली लड़ाई जित्या प्रित्वीरा चोहान और उने बख्षता मुहम्मद गोरी नू दुजी लड़ाई दे विच दुजी लड़ाई दे वेच मुहम्मद गोरी ने हराया प्रित्वीरा चुहानू और मुस्लिम सामराज शिरू हो गया मुस्लिम सामराज शिरू हो गया मैंनू दस्या जो कि ये समय लग गया या नहीं फेरा इंपोर्टेंट लड़ाईयां आपा डिसकस करनी है जरियां मद काली नितियास दियां बरियां मशूर लड़ाईयां है एनना विचु कोई ना कोई लड़ाई पोछली जन दी है एनना अपा अपने लेक्शर्स दे विच अपडेट रख्या करांगे हो और भी लड़ाईयां मैं ले मैंनू दस्यो एस पासेजरी सलाइड है त्राइन दी पहली ते दुझी लड़ाईयां कि एस बार एक लियर है फर्स्ट बैटल ओफ त्राइन दी पहली लड़ाईयां थे त्राइन दी दूसरी लड़ाईयां जी चलो होना आपा देख दे हां आता होगी हां त्राइन दी पहली ते दुझी लड़ाई ठीक है फिर पानी पद्दी पहली लड़ाई, 1526 देवे चोई, पानी पद्दी पहली लड़ाई, किंदे किंदे वे चोई, बाबर ते इबराहीम लोद्दी देवेच, किंदे किंदे वे चोई, बाबर ते इबराहीम लोद्दी देवेच, ते फिर खानवा दी लड़ाई, चलो बाबर द दहुती हैं लडाईय गिते हैं है पाईपद दी पहली लडाई खानवा दी लडाई चंदेरी दी लडाई या रहाइं पंदरासो चप्वी 1560 सचाई 15ाचाई 518 चार लगातार साल 156 यह पानिपद दी पहली लडाई स्ताई दे वेच खानवा दी लड़ाई चंदेरी दी लड़ाई अठाई दे वेच कागरा दी एंधी ट्रिक काप है MCQ शैशन इच किती सी द्वारा देख लेने हैं मैं तो अनू एक कहानी सुनाई सी बाबर दी जेरी नो हैं गुल बदन बेगम ही मायू दी कारा ली ओना नराज होके चली जन दी है तो बाबर उनू मनान जन दे जड़ू मनान जन दे ता ओ खाना खारी हों दी है पानी पीरी हों दी है ठीक है तब बाबर कहन दे बाबा कहन दे या बाबर कहन दे पानी पीओ खाना खाओ चलो कर तब पानी तू आ गया पानी पत्थ खाने तू आ गया खानवा चलो तू आ गया चंदेरी और का तू आ गया कागरा मैं दसों की यह समय लग या नहीं पानी पीओ खाना खाओ ते चलो कर चलो कर हाँ जी पानी तू की आ गया पानी पत खाने तू आ गया खानवा चलो तू आ गया चंदेरी कार तू आ गया कागरा मैंनों दस्तो जी की ये समय लग्या पानी पियो खाना खाओ चलो कर पानी तू पानी पदी पहली लड़ाई खाने तू खानवा चलो तू चंदेरी कार तू कागरा पानी पियो खाना खाओ ते चलो कर आप दी नो रानी नू कहन दे पानी पियू खाना खाओ टे चल्लो कर अगू नोरानी की जवाब दिन दी है वो देख देए अगू नोरानी doesn की जवाब हुंते है नोरानी बानो बेगम की कहनदी है बानो बेगम हमारा देवर चार बिल दे गेया सर ठीक है हमारा देवर चार बिल दे गया सोरे थीक है हमारा दा मतलब हमारा दा मतलब उस दे पती दा नाम है हमायू ठीक है हमायू देवर तु आ गया देवराई दा युद चार तु आ गया चोसा दा युद बिल तु आ गया बिल गराम दा युद ठीक है और सो रहा या सर्तु आगया सरहिंद दा यूद तब 1531 देवराई दा यूद 1549 देवेच आप बड़ियां इंपोर्टें लड़ाईया है एना दा साल पुछया जान दे चोसा दा यूद 1549 और बिलगराम दा यूद 1540 और बाद यचे जदू हमाईयू जित्त दै सरहिंद दा यूद 1555 मैनू दस्यों किए समय लग गया नो रानी कहन्दि ये नो रानी कहन्दि ये बानो बेगम कहन्दि ये हमारा देवर उन्ते प्रावना यूद दे प्रावना थोई लड़ाई चल्दी सी हमारा देवर चार बिल दे गया सर, देवर तू देवराई दा युद, चार तू चोसा दा युद, बिल तू बिल ग्राम दा युद, और सर तू सरहिंद दा युद, मैंनू दसो जी कि ये समय लगिया या नी, बाबर दियां लडाईयां ते हिमायों दियां लडाईयां किये याद हो गया बाबर केंदा बाबा केंदा पानी पियो खाना खाओ ते चलो कर अग्गू बानो बेकम केंदी हमारा देवर चार बिल दे गया सो रहा ठीक है हमारा तू हमायू देवराई दा युद हमायू दा चार तू चोसा दा युद बिल तू बिल ग्राम दा युद और सर तू सरहिंद दायोदिया सो रहा तू सरहिंद दायोदिया दसो जी चलो हाँ जी नेक्स पानी पद्दियां लडाईया देख लेने या पानी पद्दियां तिन्नों लडाईया पानी पद्दि जरी पहली लडाई है पानी पद्दि पहली लडाई ओ पंद्रा सो चब्वी देवेच होई है किंदे किंदे वेच बाबर ते इबराहीम लोदी देवेच और एंदेच कौन जिते है बाबर जिते है पानीपद्धी जेरिया तेन लडाईयां बडियां मशूर है पानीपद्धी पहली लडाई 1526 बाबर ते इबराहीम लोदी देवेच जिससे बाबर जिद्ध है पानीपद्धी दूजी लडाई 1525 देवेच एंदेच अकबर ले बच्चा हुंदा है ता बैरम खां शरक्षक ह टीद है बैरम खां लड़ते है हिंदू राजा हीम reliable हीम चंद्रा विक्रमादी तया नल हैममुना और और एंदेच आ अकबर दी जेत तूंदी है तैट मीन बैरम खां जित दे नर्द है ठाझजी अकबर profiles जेत तोंदी है देट मीन बैरम खां जेत तों दी है अकबर दा शर सो अफगानिस t 나오ा किंग। एम्द शाब नि मृराठ या ना। एम्द शाब नाई नी नाए उन्दिया मृराठ या नाा। एम्द शाब नाई थे मृराठ या ठीक है। टीक है। ऐफगान जित दे है। दस्तो जी की एस समझे लग जा ठीक है बाबर बैरम ठीक है एमद अबदाली याद रख लो बह याद रख लो ठीक है बाबर बैरम बदाली अबदाली ठीक है पाजी दसो जी कि ये तिनो लड़ाईयां याद है पानी पद्धी पहली लड़ाई 1526 देवेच चोई किंदे किंदे वेच बाबरते इबराहिम लोदी देवेच कौन जिते आ का बाबर जिते हा पानी पद्धी दूजी लड़ाई तीस आलाबाद 1526 तीस आलाबाद 1526 पंजाबे चोई अकबर ते हेमू दे विच अकबर जित्धिया बैरम खाल लाड़े आसी पानी पद्धी तीजी लड़ाई मराठे आली 1781 दे विच 1781 विच अहमद शाब दाली ते मराठे और कौन जित्धिया अफगान राजा अहमद शाब दाली जित्धिया अफगान राजा अहमद शाब दाली जित्धिया की ये समय लाग क्या जी मैंनों दस्या जो तराइन दी जरी पहली लड़ाई या ओ कौन जित्ते आसी दुजी लड़ाई कौन जित्ते आसी महमूद गजनवी ने पारते किन्ने हमले किते सोमनात मंदर ते हमला कदू किता दस्या जो जी महमूद गजनवी दे नाल कौन पारताया सी किरा ट्रैवलर पारताया सी महमूद गजनवी दे दर्बारे चे केरे केरे कवी सी और उसना दर्बारी कवीदा नाम की सी जिरे उसने दर्बारी कवीदा नाम है ओ की सी दस्या जो दर्बारी कवीदा की नाम से चलो जी अग्गे कुछ लड़ाईयां देख दें एक लड़ाई बड़ी इंपोर्टेंट है ताली कोटा दी लड़ाई बहुत इंपोर्टेंट है ताली कोटा दी लड़ाई ताली कोटा दी लड़ाई की है दख्कन दे विच न दो राज सी बड़े मशूर दो में राज मुहम्मद बिन तुगलक दे टाइम बने बामनी राज ते विजे नगर राज बामनी मुसलिम राज सी और विजे नगर हिंदू राज सी एन न दो में दे विच जरी important battle है ना दो में सामराज ती जरी में लड़ाई है और लड़ाई है ताली कोटा दी लड़ाई ठीक है एक पासे निजाम शाई आदल शाई कुतब शाई ठीक है एर लड़ रहे है दूसरे पासे वीजे नगर एमपायर लड़ रहे है तब बरी इंपोर्टन लड़ाई है ताली कोट दिल लड़ाई है बिट्वीन दा फोर्सिज ओफ हिंदू राजा विजे नगर दा जिरा हिंदू राजा है ओ लारे है चार दे अलाइंस ना ओ चार अलाइंस बामनी किंगडम देने केरे केरे बीजापुर बीदर एमद नगर ते गोल कुंडा ए चारो इकठे होके विजे जैनवरी आई एर इंपोर्टेंट है जेरा ताली कोटा ता आई यर ऐ फंदरा सो पेंट है फंदरा सो पेंट है फंदरा सो पेंट दस से आजो मैं वेट करांगा पंदरा सो पैंट देवेच है ना दोवादी लडाई होई है टे साइट साउथ ओफ वीजापूर इन वाट इस नाव नौर्धरन करनाट का ए होनक नौर्धरन करनाट का देवेच है वैसे ए लडाई हो इसी राय चूर देवेच राय चूर देवेच लडाई हो इसी ठीक है राय चूर देवेच लडाई हो बैटल ओफ टाली कोटा राय चूर देवेच लडाई क्या जन्द है शनू बिल्कुल बिल्कुल हरी हरते बुक्का हरी हरते बुक्का ओ दो प्रासी वेरी गुड दीबरार जी अच्छा आई भी दास्तो कदू बनेया सी विजे नगर समराज जदू विजे नगर समराज बनेया ओदू दिल्ली ती गद्धी ते कोन बैठा होया सी ओदू दिल्ली ती गद्धी ते कोन बैठा है आती वेरी गुड बैठा तेरा सो छत्ती दे विच बनेया सी विजे नगर समराज दिल्ली दी गद्धी दे कौन सी ओभी दस्या दे तब बैटल ओव ताली कोटा बड़ी इंपोर्टन लड़ाई है दक्षन दी लड़ाई विजे नगर समराज दे बामनी किंगडम दे विच ठीक है कदू ओई पंद्रा सो पैंट दिविच होई चलो जी नेक्स देख दे हैं नेक्स जेरी लड़ाई है जिन्नू पारत दे इतियास दी सब तू छोटी लड़ाई क्या जंद है पारत दे इतियास दी सब तू छोटी लड़ाई क्या जंद है हल्दी काटी दी लड़ाई है हल्दी काटी दी लड़ाई है ठीक है शोटेस्ट बैटल है सब तू छोटी बैटल है केरी बैटल ओफ हल्दी गाटी हल्दी गाटी दी जड़ी लड़ाई है ओ है और अकबर ने लड़न दे लई पे जैसी मान सिंग नू अकबर वल्लू कौन ल परताफ फारदी इस्ट्री वेच बड़ा वड़ा रूर है माराना परताफ दा ता जेरी ए लड़ाई लड़ी गई ए मेवार ते राना माहराना परताफ दी लड़ाई सी अकबर दे नार और अकबर वलू कौन लीड का रेया सी मान सिंग लीड का रेया सी important question है important question है कि अकबर लू कौन लीड का रेया सी मान सिंग लीड का रेया सी मान सिंग ठीक है मान सिंग was the shortest battle in history ए सिर्फ चार केंटे चली ए लड़ाई सिर्फ four hours ठीक है और the war was a result of the refusal of माराना परताफ to surrender मेवार to अकबर ए लड़ाई क्यों लड़ी गई क्यों कि माराना परताफ ने इस हत्यार चड़न तू मना कार दिता सी surrender करन तू मना कार दिता सी अकबर ने सामने ताह ए लड़ाई लड़ी गई और मुगल forces आउट नंबर परताफ मैं मुगल forces ने बरी बुरी तरा ना माराना परताफ दी सेना नो हराया पर माराना परताफ बड़ी बहात्री ना लड़ है तू फसिलिटेट परताफ असकेप मान सिंग जल्ला ही जचीफियन डोंड परताफ डिस्टिंक्टिव गार्मेंट्स एंड टूक इस प्लेस एंदे विच माराना परताफ नू निकालन दे लई उसदा जिरा एक वफादार सी डैटीज मान सिंग जल्ला उनने माराना परताफ दे कपड़े पाके ठीक है और माराना परताफ नू निकलवा दिता सी और माराना परताफ उस तू बाद भी लड़ दे रे बड़ी दे जिरा ओ परसन सी मान सिंग जला, he was soon killed, ओ मारे अगत, बाद इच मारा ना परताब भी मारे गे, ठीके चाहे मारा ना परताब दे बारे भी हो सकती है, the battle resulted in the victory of मुगल, ऐस लड़ाई दे विच मुगला दी जेत होई, ए लड़ाई दा साल बड़ा इंपोर्टेंट है 1576, एनू नोट कार लो, ए लड़ाई कदू लड़ी गई 1576 दे विच लड़ी गई, very good जी, मुहम्मद बिन तुगलक दे टाइम, विजे नगर समराज वी ओदू बनेया सी, और बामनी किंडम वी ओदू बनेया, ठीक है, दो में ही मुहम्मद बिन तुगलक दे समय बने, मैंनू दस् तो भई, ताली कोटा दी लड़ाई किना चोही है, ताली कोटा दी, कदू होई है, ताली कोटा दी लड़ाई किना चोही ते कदू होई, तराइन दिया दो में लड़ाईया, किना किना वे चोही है, दस्या जो कमेंट बोक्स है, पानी पद्दियां जेरियां तेन हैं ओ किना किना चोहिए जिरा मद काली इन पारत दे वे चे युद बहुत माईने रख दे और रहना चो जुरूर पुच्छा है अंदर कोई किये समय लगे और कमेंट बॉक्से जहना दे आंसर दो तराइन दी पहली दे दुजी लड़ाई पानी पदियां तेन लड़ाई यां ताली कोटा दी लड़ाई किंदे किंदे वे चोहिए ताली कोटा दी लड़ाई और हल्दी काटी दी लड़ाई हल्दी काटी दी हाज Toutma ideia इसे बाद जदू तराइन दे वैछ वापस आने आई दियास ते मुहम्मध गोरी आगया सी और पृत्वी रात चुहान नो ग्यारा सो इकानमे ते बानवे ढि़ीं दिया दो लडह इखान वैच पृत्वी रात चुहान गोरी जित धे या और बान благодарia जितिया हून मुहम्मद गोरी जागत चुक्atics है प्रित्वीरा चुहान नू ता हुन नू अग्ए बदर है ता चंदवार दी लड़ाई चंदवार बोल देंदे हैं चंदवार दी लड़ाई बरी इंपोर्टेंट है चंदवार दी लड़ाई 1192 चोई तरानमे चुरानवे हैं बैसे कई तरानवे बोल दे कई चुरानवे बोल दे मुहम्मद गोरी डफीटीड कनोज कनोज दा जिरा राजा है कड़वाल किंग कोन जैचंद जैचंद उन्नु चंदवार दी लड़ाईये चा हरांद हैं चंदवार ही सच्वेटिड इन प्रेजट फ्रियो चंद दे विचे मुहम्मद गोरी ते जैचंद लिचे ठीक है और यह जरी बैटल है बैटल ओफ चंदवार ग्यारा सो तरानवे या चुरानवे दे विच लड़ी गई फोर्ट बेट्वीन मुहम्मद गोरी और जैचंद उफ कनोज गडवाल डाइंस्टी तुसी इट टू चंद विचे जैचंद हार जंद है और पारत दे विचे उत्तर वाले पासे मुहम्मद गोरी दा राज हो जंद है ता चंदवार दी लड़ाई या चंदवार बोल दें दे चंदवारा दी लड़ाई चंदवार दी लड़ाई ठीक है कनोज दी लड़ाई किंदे किंदे वि चोही मुहम्मद गोरी ते जय चंद्रविज जय चंद्रविज जय चंद्रविज हाँ जा हुन क्वाइन्स इशूड बाई गोरी एंड इमेज ओगोड़ेस लक्षमी बड़ा इंपोर्टन पोशन एप बहुत वार कुछ है के रहा ओ शाशक रहा है जिन दे सिक्यां ते मा लक्षमी माता लक्षमी दी फोटों दी सी ठीक है डैट वाज मुहम्मद गोरी बड़ा इंपोर्टन पोशन है अच्छा मैंनों वो दस्या जो महमूद गजनवी दे सिक्यां ते की सी महमूद गजनवी दे सिक्या ने की सी हां जी मुहमद गोरी दे सिक्या थे मा लक्ष्मी on one side and कलमा बाज इंसक्राइब दी अरेविक ओंदा other side एक पासे मा ता लक्ष्मी और दूसरे पासे कलमा लिख्या ओंदा सी कलमा लिख्या ओंदा सी Soon after the victories of मुहम्मद गोरी इक्ता सिस्टम इंट्रिडूस्ट वैसे मैंनू दस्या जो पारत वेच इक्ता सिस्टम शिरू करन दा श्रे किनू जानता है दस्या जो तो अनू पता होएगा इक्ता पर नाली किन्ने शुरू किती मनसबदारी पर नाली किन्ने शुरू किती दो में दस्से आज़े इक्ता पर नाली ते मनसबदारी पर नाली इक्ता पर नाली किन्ने शुरू किती और मनसबदारी पर नाली किन्ने शुरू किती बजार बंदोबस्त कौन लेकि आया तिन्नों कोश्चन दे आंसर दो इक्ता पर नाली, मंसबदारी पर नाली ठीक है इक्ता पर नाली किन्ने शुरू किती और मंसबदारी पर नाली किन्ने शुरू किती एथे साधे को लेक जानकारी आई कि मुहम्मद गोरी ने इक्ता परनाली शुरू किती नौर्दरन इंडिया देवेच उत्री पारत देवेच ए परनाली शुरू किती दस्तो जी बिल्कुल जी इल्तितमीश ने इक्ता परनाली किने शुरू किती इल्तितमीश और इल्तितमीश कोन है मुहम्मद गोरी दा ही जिराबाद एच इकता पर नाली लाग्गू करेगा इंडिया जै ठीक है? और उतरी पारत देवेच इकता पर नाली जरी शुरू किती हो किनने किती? मुहम्मद गोरी ने किती मुहम्मद गोरी ने सिक्क्यां ते एक पासे लक्ष्मी माता न फोटो ओर एक पासे अरेजबिक दे कलमा लिख्या होंदा SMITH और महमूत गजनवी दे सिक्क्याँ ते एक से संस्क्रीत और एक पासे अरेजबिक सी और अन दे उत्ते महमूत गजनवीदा नाम वी सी ठीक है यह आपा पढ़े आज़े आज़े वेटा बिट थोड़ी होरी इंफोर्मेशन शेयर कर देयां फहले मैं नो एनना कोशन दे आंसर देओ हाँ जी इकता पर नाली किने शिरू किती उने तुसी दस्या इकता पर नाली किने शिरू किती आ कि शिरू किती दस्या जो झाल झाल हाँ जी तक पूजो हो चीजा जे रिया पीपीटी दे बेच्छा हले लियानी पाया सी तचलो जी हाँ गोरी ने मुहम्मद शाम भी क्या जानता है गोरी ने की क्या जानता है मुहम्मद शाम खुटबु दीन ईहिक नू या कुटबु दीन ईहिक नू या कुटबु दीन उहिक वी क्या जानता है नू अपने पार्टी आलाकां दा इंचार्ज निउक्त किता तच्व मुहम्मद शाम या मुहम्मद गोरी ने पार्टी लाक्यां दा इंचार्ज किन नू बनाया कुत्बु दीन एबकनू 1192 इश्वी दे वेचे तराइन ने गया तराइन दी लड़े तराइन दी लड़ाई वेचे महत्पुरन पूमिका निभाई उन दे तू खोश हो के गोरी ने कोहराम अते समाना दा पर्शाशक नियुक्त किता इस समय बेच आइबक ने उतरी पार्ट मिच तुर्की दी शक्ती दा विस्तार किता था जिरी तुर्की शक्ति दा विस्तार है ओ किसने किता एवबक ने और एवबक ओन है इग गुलाम है किस दा मुहम्मद गोरी दा जिसनो उसने चार्ज लिता है गोरी जा एवबक ने कदे बिहारते बंगाल नो जितन वारे नहीं सोच जा सी कदे भी ऐस पासे बदन दानी सोच जैसी बहार बिहार ते बंगा एक काम मुहम्मद गोरी ने एक होड नोक कर कहनो क्या जान दा है एक्तिारू दिन मुहम्मद वैसे जादा नाम चल दा है बक्तिार खिल जी पूरा नाम है गया अक्तियारू दिन मुहम्मद बिन बक्तियार खिल जी तब बंगाल दा एरिया और बिहार दा एरिया के रे सेवक ने जित्या बक्तियार खिल जी ने जित्या ग्यारा सो त्रानमे तु बारा सो दो नू उसने बिहार नू जेतके राजदानी उदंत पुरी उते कपजा कर लिया अते नलंदा ते विक्रम शिला नू तबाह का दिता एक उशन इंपोर्टेंट है उक केरा परसन है जिसने नलंदा ते विक्रम शिला यूनिवस्टी नू तबाह किता दैट परसन वाज बक्तियार खिल जी दैट परसन वाज बक्तियार खिल जी ओ परसन है जिसने नलंदा ते विक्रम शिला यूनिवस्टी नू डिस्ट्रॉाई किता उसने ग्यारा सो अठानवे तू बारा सो तेन तक बंगाल उते हमला किता उस समय उते दा शाशक कौन सी लक्षमन सेना एवी इंपोर्टेंट है जदू बक्तियार खिलजी बंगाल नू जितन वास्ते जानदा है बिहार ते बंगाल नू तो ते शाशक कौन उन्दै लक्षमन सेना उन्दै ओ असल वेच लड़ाई लड़े बिना ही जगा चाढ़ गया सी दार के तुर्की दी फोज ने राजदानी नादिया वेच दाखलोई लोका नू लोट लेया राजे दी गैर हाजनी वेच शैर ने समर्पन कार दिता ओतू पाज के लक्षमन सेना ने दखन बंगाल वेच शरन लई ते ओते दखन वाले पासे यानि बंगाल दा दखन वाला पासा निचे वाला पासा ओते थोरी देर अपना राज चलाया बक्तियार खिल जी ने पूरा बंगाल जितन दी कोशिश नहीं किती उसने लखनोती नू एवी इंपोर्टेंट है कि बक्तियार खिल जी ने आवदी राजदानी के डी जगा नू बनाया सी लखनोती नू आवदी राजदानी के नू बनाया सी लखनोती नू ता बक्तियार खिल जी ने आफ दी राइदानिक नो बनाया है लखनोती नो परफैसर हभीब दे उनसार तुर्का द्वारा उत्तर पच्छमी सूबे दी जितने करमवार शेरी करांती या ते पेंडू इंकलाब नो जनम दिता एन आ चницलादा जनम होया मैंनो दसे आ जो और एन ऐ कोशन दे आंसर भी दे आजो की एकोशन असी कितते है हजरत महंमद पगंबर केले साब बेच पैदा हूए दसे आजो पनसो सबस्तर छेसो बाई छेसो ब्याली छेसो सबस्तर दसे आ जो बेटा हजरत मुहम्मद दा जनम है ओ कदू होया हजरत मुहम्मद दा जनम पीडिएफ दे बेच्चो अब्जेक्टिव टाइप कोशन विद आंसर दित्ते गए ने विद आंसर दित्ते गए ने फिक है जदू त्यार हो जेगा एंदे तू अलग भी कोशन आंसर करांगे विलकुल जी पांटे सन्दार्व जो हिंदू शबर दी वरताओ सब टू पहला किना द्वारा किती गई सिअपपा हिंदू शबर सबन Slovenal पहले किना ने वरते या अरभिय ने वरतेओ जी अरभिय ने वरते या चंचनामा दे अंसार छेमी ते सत्वी सदी वेच चंचनामा दस्या जो केरे प्रांतनाल सबंदत बुक है चंचनामा छेमी ते सत्वी सदी वेच सिंद देश दी राजदानी की सी सिंद दी राजदानी एत्यार रख्या है जो अरोर सी सिंद प्रांती जरी राजदानी सी यो क 711-712, 712, ठीके, 712 ही आएगा, 711, एन आ विच्चु कोई नी, 712 लाया जी, 712 इस भी विच्चोया, जदू मुहम्मद बिन कासीम ने सिंद नू जेत लेया, कदू जित्ते आ जी, 712 जित्ते आ जी, हेटा जित्ते कथना नू अजर्शन रीजन दे रूपे सोल करो, अजर्शन मतलब दावा और उसना कारण, पारत उत्ते तुरकी दे हमले सफल रहे, कारण उत्तरी पारत रहेजर राज नी तिक एक्ता नहीं सी, दुसिया जो सही के गल्द, बिलकुल सही है जी, ओ सफल क्यों रहे, क्योंकि एक्ता नहीं सी, ता अजर्शन भी सही है, दावा ते कारण दो में सही हन ता आर एदी सही व्यक्या भी है दो में गल्ला मी सही है और एस गल्दी सही व्यक्या भी मेरी है ता तो अड़ा अंसर ए उप्शन आ गया मैंनो दस्या जो बेटा कि ये अब्जेक्टी टाइप कोष्टन जरे नाल दित्ते गए है कि ये तो अडी ओस पाठ दी समझ नू पुखता बनानगे दस्या जो एक वरी जेरे ये अब्जेक्टि टाइप कोशन ओ पीडी एफ दे नाल दिते गए है कि ये तो अडी जरी लेस्ट दे वेच जेरा तुसी ग्रास्प किता कि अनू पुखता बनानगे दस्या जो बिन कासिम एक सी कौन सी मुहम्मद बिन कासिम अरब सी भेट लिख्या मिचू गजनवी राजवन्षता मोड़ी कौन सी अलप्त गिन सी अलप्त गिन पार्त वेच पहला मुसल्मान हमलावार सी कौन सी पहला मुसलिम हमलावार मुहम्मद बिन कासिम दस्या जो बेटा बेटा जेरी गल पुछिया ओ दस्या जो की ए अब्जेक्टी टाइप कोश्चन उमें बनाए गए जो तुसी पढ़या उससे तु अब्जेक्टी टाइप कोश्चन बनाए गए है कि एंदे नाल साड़ा नाल दी नाल चेक कोएगा भी साड़ी जानकारी कित्तु तक पुखता होई दस्या जो कमेंट बोक्स जी और दस्या जो आजदा लेक्चर की में लग गया सब्जेक्टीव और उन्नू चेक करन लई अब अब्जेक्टीव और कुछी इंफोर्मेशन होई फिर एंनू होई दैप तक जावांगे होई अब्जेक्टीव दे राई अब्जेक्टीव पिक आपा कंप्लीट किता है मुस्लिम इनवेजन टू इंडिया ठीक है दस्या जो कीमे रहा तो अडाइक्स्पीरियंस दस्यो बेटा तो अडाइक्स्पीरियंस कीमे रहा दस्यो शाबाश हांजी बेटा दस्यो कीमे रहा कि ये टोपिक समझ लग गया मुस्लिम इनवेजन इंडिया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करने बेटा एस सेकिंड क्लास सी जी पहली क्लास एच मुस्लिम इनवेजन इन इंडिया नो दो क्लास एच कवर किता है सी लाइक शेयर सब्सक्राइब एजरूर करने जी लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने रिमार्क्स जरूर देया जो फर्स्ट टोपिक दे कंप्लीशन थे जदू एस लेक्चर नो खतम कर डीयो उसतो बाद अपने रिमार्क्स देया जो व्यटाइवर यू फी चंग यह बुरे जीwheेव मितव अनु लग ज्यूर रिमार्क्स देने फिकिर जी मुत्य अनलग जदू लेक्चर नो एंड कर दियो उसतो बाद रिमार्क्स देया जोщее सब्सक्राइब